सब्जियों के नाम से ही बच्चे नाक मुँह सिकोड़ने लग जाते हैं और खाने को मना कर देते हैं। तो आज हरी सब्जियों को कुछ अलग अंदाज में बच्चों को खिलाया जाए तो वे आराम से खा भी लेंगे और ये बनती भी बहुत टेस्टी है। तो चलिए शुरू करते हैं बनाना। Hello friends, yummy food and recipes में आपका स्वागत है। तो आज मैं इसके लिए दो तरह की स्टफिंग बनाऊंगी। तो सबसे पहले मैंने एक बाउल लिया है। बाउल में मैंने दो चम्मच के लगभग दही और एक चम्मच मेयोनीज़ डाल दिया है और साथ में डाल दिया है एक छोटा प्याज चॉप करके, साथ में कुछ टमाटर के टुकड़े और एक गाजर घिस करके। इन सब चीज़ों को डाल करके हम बहुत अच्छे से मिक्स कर लेंगे ताकि दही और मेयोनीज़ में जो हम सब्जियां डाल रहे हैं ना वो मिक्स हो जाए अच्छे से। सभी को हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो मिक्स करने के बाद अभी इसमें हम कलर के लिए थोड़ा सा बीट रूट हम इसमें घिस करके डालते हैं। बीट रूट को मैंने ऐसे ही बस ऊपर का छिलका उतार लिया है और इसे घिस करके डाल दिया है। तो इससे क्या है कि इसमें बहुत अच्छा रेड कलर आ जाएगा और पता भी नहीं चलेगा क्या क्या सब्जियां डाली हुई है। साथ में थोड़ा सा बिल्कुल हल्का सा नमक और थोड़ी सी काली मिर्च डाल दी है टेस्ट के लिए। तो इस तरह से हमारी एक स्टफिंग रेडी हो गई है। तो अब एक दूसरा बाउल हमने लिया है और उसमें भी सेम क्वांटिटी में दही और मेयोनीज़ डाल दिया है। वही दो चम्मच के लगभग दही और एक चम्मच मेयोनीज़। तो सबसे पहले हम इन दोनों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ये देखिए दोनों मिक्स होकर के पता ही नहीं चल रहा है कि इसमें क्या क्या डला हुआ है। और अब हरी सब्जियां डालते हैं। इसमें डाल दी है मैंने बारीक कटी हुई आधी शिमला मिर्च, साथ में डाल दी है थोड़ी सी स्प्रिंग अनियन के पत्ते और थोड़ी धनिया पत्ता। तो इससे सारी ग्रीन वेजिस इसमें मैंने डाल दी है और साथ में डाल दिए थोड़ी पत्ता गोभी। इन सब चीज़ों को हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अभी इसमें कलर लाने के लिए मैं डाल रही हूँ ग्रीन चटनी। जो धनिया पत्ता की ग्रीन चटनी हम घर में बनाते हैं तो वो चटनी मैंने लगभग एक से डेढ़ चम्मच इसमें डाल दी है ताकि एक अच्छा सा ग्रीन कलर इसमें आ जाए। और चटनी का टेस्ट ऐसे भी बहुत अच्छा लगता है। तो अब इसके लिए एक सॉस बनाते हैं। सॉस बनाने के लिए मैंने एक चम्मच शेजवान चटनी और एक चम्मच ही टमाटो सॉस डाल दिया। इन दोनों को डाल करके हम बहुत अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो देखिए ये इसमें इसका जो शेजवान सॉस का जो मीठा जो झाल है वो टोमेटो सॉस डालने से थोड़ा सा एडजस्ट हो जाएगा। और इसमें मैंने ले ली है हरी चटनी। तो अब लेते हैं हम ब्रेड की स्लाइसेस। ये मैंने तीन स्लाइसेस ब्रेड की ली हैं। इसके किनारों को हम काट करके सभी ब्रेड्स के किनारे हम काट लेंगे और इसे एकदम अच्छा सा शेप दे लेंगे।
इन किनारों को फेंके नहीं, इनको आप काट करके इसको आप मिक्सी में पीस करके ब्रेड क्रम्स के जैसे यूज़ कर सकते हैं। तो ये देखिए सारी ब्रेड्स रेडी हो चुकी है। तो अब चलिए करते हैं असेंबल। तो इसके लिए मैंने सबसे पहले ब्रेड को तीनों को फैला लिया है और एक ब्रेड पर बटर की एक अच्छी सी कोटिंग लगा दी है और इसके ऊपर लगा दिया है जो हमने रेड सॉस बनाया था, टोमेटो सॉस और शेजवान चटनी को मिला करके वो सॉस लगा दिया है। और इसके ऊपर अब हम डाल रहे हैं हमारी ग्रीन जो हमने स्टफिंग तैयार की थी वो ग्रीन स्टफिंग डाल रहे हैं। तो इसमें क्या होगा कि रेड के ऊपर ग्रीन डालेंगे तो इसका कलर बहुत अच्छा लगेगा। तो ये लगा करके फिर हमने एक स्लाइस चीज़ की लगा दी है और इसके ऊपर कुछ थोड़े से मिक्स हर्ब को स्प्रिंकल कर दिया है। और अब इसके ऊपर हम दूसरी स्लाइस ब्रेड की रखते हैं। इस ब्रेड की स्लाइस के ऊपर अब मैं लगा रही हूँ ग्रीन चटनी। ग्रीन चटनी को अच्छे से फैलाते हुए लगाएंगे। ग्रीन चटनी क्या तुरंत ब्रेड में सोक होने लग जाती है, तो इसे थोड़ा जल्दी जल्दी लगाएं। तो देखिए ये ग्रीन चटनी की लेयर हमने लगा दी है और इसके बाद अब ये जो रेड वाली स्टफिंग है वो हम इसके ऊपर फैला देंगे। अच्छे से ब्रेड को कवर कर दे स्टफिंग से। और अब इसके ऊपर मैं डाल रही हूँ मोज़रेला चीज़। आप मोज़रेला चीज़ या प्रोसेस चीज़ कोई भी डाल सकते हैं, या तो चीज़ स्लाइस भी डाल सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। मेरे पास मोज़रेला चीज़ थी तो मैंने मोज़रेला डाल दी। तो ये चीज़ डालने के बाद अब हम क्या करेंगे, इसे हम एक और जो स्लाइस हमने तीन ली थी ना, तो एक जो बची हुई स्लाइस है उसे ढक देंगे और अच्छे से उसको दबा करके प्रेस कर देंगे और इसके ऊपर एक बटर की लेयर लगा देंगे। अब तवा मैंने गर्म होने के लिए पहले ही चढ़ा दिया था। तवा गर्म होते ही हम इसके ऊपर थोड़ा सा बटर डालेंगे और बटर डाल करके फिर ब्रेड की जो sandwich हमने रेडी की है वो हम इसके ऊपर रख देंगे। आप इसे ग्रिल भी कर सकते हैं, ग्रिल करने में कोई दिक्कत नहीं है। और मैंने इसे एकदम आंच को लो करके इसे दो मिनट के लिए ढक करके छोड़ दिया है, तो जिससे क्या है सब्जियां हैं वो पक भी जाएंगी और नीचे में एक अच्छा सा कलर भी आ जाएगा। तो बस इसे एक बार थोड़ा सा हल्का सा प्रेस कर देते हैं ताकि जो ब्रेड है वो सारी सेट हो जाए अच्छे से। देखिए उलटने के बाद कितना अच्छा गोल्डन कलर आ गया। इसी तरह से हम दोनों तरफ से इसे सेक लेंगे। और ये देखिए ये हमारी ब्रेड की sandwich बिल्कुल रेडी हो चुकी है। तो अब इसे कट कर लेते हैं। कट करने के लिए मैंने नाइफ़ का इस्तेमाल किया है। आप इसके ऊपर भी चीज़ और ऊपर से भी डाल सकते हैं, लेकिन अंदर में मैंने बहुत चीज़ डाल दी इसलिए मैंने ऊपर से इसमें चीज़ नहीं डाली है। तो ये देखिए कितनी अच्छी sandwich बनी, कितना अच्छा कलर आया है। रेड ग्रीन वाइट सारे कलर्स अलग अलग दिख रहे हैं। चीज़ भी खूब अच्छे से मेल्ट हो गई है। तो आप इस तरह से sandwich बच्चों को बना करके देंगे तो बच्चे आराम से हरी सब्जियां भी खा लेंगे और साथ में उनका पेट भी भरेगा और उन्हें बहुत ही टेस्टी भी लगेगी ये खाने में।
तो आपको अगर आपको मेरी ये रेसिपी अच्छी लगी हो तो प्लीज़ इसे लाइक करिए और साथ में शेयर ज़रूर करिए ताकि और लोगों को भी ये रेसिपी मिल सके। और साथ में अगर मेरे चैनल पर नए हैं तो इसे सब्सक्राइब करना ना भूलिए। आप भी घर में ये वाली sandwich बनाइए और बच्चों को खिलाइए और साथ में बड़े भी खाएंगे, बहुत ही अच्छी sandwich बनती है। आप इसे किसी पार्टी स्नैक्स की तरह भी बना सकते हैं। तो आप जब ये स्नैक्स बनाएँ तो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि ये sandwich आपको कैसी लगी। तो मेरी रेसिपी देखने के लिए thank you और बेल आइकन को ज़रूर दबा दीजिएगा ताकि नई नोटिफिकेशन भी आपको मिल जाए।